नमस्कार दोस्तों, ऐसा कहते हैं कि ट्रैक्टर चलाने में बहुत ज़्यादा मजा आता है, लेकिन क्या कभी आपने सोचा है कि ट्रैक्टर के आगे के tyre छोटे और पीछे के tyre बड़े क्यों होते हैं? इसके पीछे एक बहुत ही मजेदार लॉजिक छुपा हुआ है, तो आइए जान लेते हैं। दोस्तों, दुनिया में बहुत सी गाड़ियां हैं, लेकिन उनके दोनों tyre सेम ही होते हैं। लेकिन ट्रैक्टर, जेसीबी, पॉकलैंड जैसी गाड़ियों के tyre छोटे बड़े होते हैं, क्योंकि इन गाड़ियों का रोल होता है कि किसी भी प्रकार की रोड पर ज्यादा से ज्यादा फ्रिक्शन से चलना। ट्रैक्टर के पीछे के tyre सिर्फ हाइट से नहीं बल्कि चौड़ाई से भी बड़े होते हैं, जिससे इनका जमीन से संपर्क बढ़ जाता है और ट्रैक्टर को ज्यादा से ज्यादा वजन खींचने की ताकत मिलती है। इसका दूसरा कारण देखें तो पीछे के tyre का मिड पॉइंट आगे के tyre से भी ज्यादा ऊंचा होता है, जिस कारण ट्रैक्टर जब ट्रॉली को खींचता है तब वो आगे से उछलता नहीं है बल्कि सीधा चलता है। इसका तीसरा कारण देखें तो रास्ते में आने वाले छोटे मोटे गड्ढों को ये आसानी से पार कर सके। जैसे कि हम सब जानते हैं कि ट्रैक्टर ज्यादातर खेतों में ही चलाए जाते हैं और खेतों में जाने वाले रास्तों पर बड़े बड़े गड्ढे और छोटे मोटे पत्थर होते ही है। इन्हीं चीजों को आसानी से पार कर सके इसीलिए ट्रैक्टर के पीछे के tyre बड़े बनाए जाते हैं। साथ ही कभी-कभी इसे कीचड़ में भी काम करना पड़ता है। अब कीचड़ में चलते वक्त ये फिसल न जाए इसीलिए इसके tyre पर बड़ी-बड़ी डिजाइन भी बनाई जाती है। बात करें इसके आगे वाले tyre की तो इसका सबसे बड़ा फायदा टर्न लेने में होता है। ट्रैक्टर के आगे वाले पहियों की रेडियस छोटी होने के कारण कम से कम जगह में ये टर्न ले सकते हैं। कुछ लोग तो पीछे के tyre लॉक करके जगह पर भी टर्न लेते हैं। इसका दूसरा कारण देखें तो आगे वाले tyre छोटे होने के कारण चलाने वाले को भी आगे का सब कुछ दिखाई देता है। जैसे आगे कोई बच्चा आ जाए या फिर कोई प्राणी आ जाए तो उसे बचा सके। इन टायर्स का असमान होने के पीछे और भी एक कारण बताया जाता है और वो है बैलेंसिंग। सभी को पता है कि ट्रैक्टर का इंजन आगे की तरफ होता है, इसीलिए ट्रैक्टर पर सबसे ज्यादा भार आगे की तरफ ही पड़ता है। इसी भार को बैलेंस करने के लिए पीछे के tyre बड़े बनाए जाते हैं। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना, ताकि उन्हें भी पता चले ट्रैक्टर के दोनों tyre असमान क्यों होते हैं। धन्यवाद।